क्वेश्चन नंबर पहला देखिए, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना किस वर्ष में की गई थी? यहाँ बी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा 1916 में। और हमारा अगला क्वेश्चन है, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। यहाँ पे सी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, मदन मोहन मालवीय। और हमारा अगला क्वेश्चन है, अलोपी देवी मंदिर कहाँ पर स्थित है? यहाँ डी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, प्रयागराज। और हमारा अगला क्वेश्चन है, छोटा इमामबाड़ा किसने बनवाया था? यहाँ ए ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, मोहम्मद अली शाह। और हमारा अगला क्वेश्चन है, छोटा इमामबाड़ा कहाँ पर स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ सी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, लखनऊ। और हमारा अगला क्वेश्चन है, उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया की सीमा रेखा क्या कहलाती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, अड़तीसवीं समानांतर रेखा। और हमारा अगला क्वेश्चन है, बिहार में संपूर्ण क्रांति का नेतृत्व किसने किया था? यहाँ बी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, जयप्रकाश नारायण। और हमारा अगला क्वेश्चन है, चंडीगढ़ शहर की रूपरेखा किसने तैयार की थी? यहाँ ए ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, ली कोबुजिए। और हमारा अगला क्वेश्चन है, the wonder that was India पुस्तक किसने लिखी थी? यहाँ डी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, ए एल बासम। और हमारा अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय नौसेना अकेडमी भारत के किस राज्य में स्थित है? यहाँ ए ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, केरल। और हमारा अगला क्वेश्चन है, नर्मदा नदी कहाँ से निकलती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ डी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, अमरकंटक। और हमारा अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश की जीवन रेखा किस नदी को कहा जाता है?
यहाँ ए ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, नर्मदा। और हमारा अगला क्वेश्चन है, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान भारत के किस राज्य में स्थित है? यहाँ सी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, उत्तर प्रदेश। और हमारा अगला क्वेश्चन है, अमेज़न नदी किस महाद्वीप में प्रवाहित होती है? यहाँ ए ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, दक्षिण अमेरिका। और हमारा अगला क्वेश्चन है, टोंगा खाई किस महासागर में स्थित है? यहाँ डी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, प्रशांत महासागर। और हमारा अगला क्वेश्चन है, गेहूं, सरसों, मटर, धान इनमें से कौन सी रबी फसल नहीं है? यहाँ डी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, धान, जो रबी फसल नहीं है। और हमारा अगला क्वेश्चन है, जवाहरलाल नेहरू भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कब बने थे? यहाँ सी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, उन्नीस सौ उनतीस में। और हमारा अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन बनी थी? यहाँ बी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, एनी बेसेंट। और हमारा अगला क्वेश्चन है, गेटवे ऑफ इंडिया का डिजाइन किसने तैयार किया था? यहाँ ए ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, जॉर्ज बिटेट। और हमारा अगला क्वेश्चन है, रंजीत सागर बांध किस नदी पर स्थित है? तो यहाँ पे सी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, रावी नदी। और हमारा अगला क्वेश्चन है, खाद्य एवं कृषि संगठन का मुख्यालय कहाँ पर है? यहाँ बी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, रोम। और हमारा अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में मध्य मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन हैं? तो यहाँ पे ए ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, शिवराज सिंह चौहान। और हमारा अगला क्वेश्चन है, गुजरात का क्षेत्रफल कितना है? इंपॉर्टेंट है, ये भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, एक लाख छियानवे हज़ार चौबीस वर्ग किलोमीटर। और हमारा अगला क्वेश्चन है, हर वर्ष पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है?
यहाँ पे सी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, 22 अप्रैल। और हमारा अगला क्वेश्चन है, किस सिख गुरु ने खालसा पंथ की स्थापना की थी? यहाँ सी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, गुरु गोविंद सिंह। और हमारा अगला क्वेश्चन है, प्लासी का युद्ध कब लड़ा गया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ ए ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, सत्रह सौ सत्तावन में। और हमारा अगला क्वेश्चन है, मुगल सम्राट जहांगीर का मकबरा कहाँ पर है? यहाँ बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, लाहौर। और हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत का शेक्सपियर किसे कहा जाता था? यहाँ सी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, कालिदास। और हमारा अगला क्वेश्चन है, लखनऊ शहर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? आई होप कि आप इसका आंसर राइट देंगे। यहाँ पे सी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, गोमती नदी। और हमारा अगला क्वेश्चन है, भीमराव अंबेडकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ पर स्थित है? इसका बी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, नागपुर। और इसी के साथ ये वीडियो समाप्त होती है। अगर आपके कोई भी डाउट्स हो इस वीडियो से रिलेटेड या किसी भी क्वेश्चन का आंसर आपको समझ में नहीं आया हो तो आप सीधा कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट छोड़ सकते हैं, हम आने वाले वीडियो में उसको कवर कर लेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक और एक शेयर करना ना भूलें अपने मित्रों जनों में। और इसी के साथ अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी कुछ न्यू important GK question के साथ। और इसी के साथ जय हिंद, जय भारत।